दोसों फोन में चार सेटिंग करने के बास जिंदीगे भर में मरते जम सकंती प्रॉब्लम नहीं ह Works हो जाएगा। अटक अटक के चलता है जवाँ फोन में Amazon Prime या for Netflix में वीडियो दिखती हो वीडियो रुग रुग के चलता है फोन में apps उपन होने में काफी टाइम लगता है एक पाता है बहुत सरे फोन में Patreon एप ओपन ही नहीं होता है उपन होने में काफी टाइम लगता है फोन में screen touch response काफी स्लो है जब आप phone switch on करती हो phone switch on उने में काफी time लगता है phone में ये जो play store है play store में 4 setting करके ये problem fix कर सकती हो जिन्दिगी में दुबारा से कभी भी phone hang नहीं होगा hang problem fix हो जाएगा अगर आप जानना चाहती हो play store में वो 4 setting क्या है जिसे करके phone में hang problem fix कर सको तो फिर इस वीडियो को देखते रही है और वीडियो का अपने दोस्तों के साथ सभी के साथ शेयर भी करना ताकि उनके पास भी ये इनफार्मेशन पहुंच सके और उने भी ये प्राब्लम का सलूशन मिल सके वीडियो को स्टाट करते हैं वीडियो को स्टाट करते हैं जरूर से वीडियो पे लाइक कर दीए चैनल को सबस्क्राइब पर दना स्साइड में ही ओर पी यासा comment लिक कर send कर देना दोस्तों फोन में जो प्लेश्टोर प्लेश्टोर में चार सेटिंग करने के बाद फोन दुबारा से कभी भी हैंग नहीं होगा हैंग प्राब्लम पुरी तरीके से fix हो जाएगा और वो चार शेटिंग प्लेश्टोर में करने से पहले फोन में एक ऩाईश दिया ओफल फो न ऑपसटन होगा और यहां पर एक यहां नीचिय आपस्ही वर्जन के उपर क्लिक करना है और यहां पर एक hy ऑपस्फनी विल्ड नंबर अगर मे फोन यूज करती हो मीवाई वर्जन के नाम से उपसटन होगाus बाकी फोन में build number के नाम से यह option होगा और इसके उपर 7 बार touch करना है 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 7 बार touch करने के बाद फोन में आपने जो भी passport set किया है वो passport यहाँ पर enter कीजिए और यहां से back करना है और आप यह फोन में setting उपन हो जाएगा developer option के नाम से और यहां से back कीजिए और यहां पर निच्चे या फुर additional setting या फुर accessibility के अंदर आपको developer option देखने को मिलेगा जैसे मेरे phone में system setting और यहां पर निच्चे देखिए developer option को लोगा एफोन में developer option को on करके आपको ढूल लेना है select कीजिए developer option और यहां पर निच्चे चलती आना है निच्चे आईए प्र नीचे दिखिया ट्रांजिस्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट हो जाएगा तो सबसे पहले आपको यहां पर आके यह तीनों स्केल में इससे 0.5x में sit करना है और यह setting करने के बाद second setting यहां पर एक है प्ले स्टोर में पहला जो setting आपको करना है यह profile photo icon पर click कीजिए और यहां पर एक है option manage apps and device यहां पर click कीजिए और यहां पर एक है option manage select करना है और यहां पर एक है option install यहां पर click कीजिए नीशे दिखिए option not install यहां पर click करना है और यहां पर एक है बहुत सरे apps दिखने को मिलेंगी यह वो सभी apps जो आपने phone में install किया था बाद में apps को phone से uninstall कर लिये थे यानि delete कर लिये थे वो सारे apps यहां प पर श्टोर होंगी आप सोस्यों फोन से एप को आपने डिलेट कर दिया है लेकिन यह एपस फोन के अंदर बहुत सारे जो कैस्ट डेटा है उससे स्टोर करके फाइल में सिप करते हैं ताकि अगर आप कभी फिर यह एप उपन करो वहां से वह कैस्ट डेटा को रिट्राइब क वहां से वह स्टार्च हो सकें वह डेटा एकसेश कर सकैंशन फिर यहां पर उससरे आप इनस्टॉल करता हो डिलेट करता हूं और यह एक औरा यहां से स्लीके लिस बनाता है पर दोसो पांच Mb हो गया है और यह डिलेड ऑप्शन पर करना है और यहां से रिमूट कर दीजिए और इस तरीके से अपको यहां से यह सारे एप्स को हटाना है एक पी यहां पर नहीं होना चाहिए नहीं तो यह आपके फोन में बहुत ज़ादा मेमोरी घेरा रहता है मेमोर option प्रक्ली कीजिए और यहां से रिमूप कर दीजिए यह पहला setting आप प्ले स्टोर के अंदर करना है और यहां से बेग कीजिए अभी दूसरा setting करना है और दूसरा setting क्या है यह बहुत important दिखिए यहां पर यह playstore यहां पर यह profile photo icon प्लेक करना है नीचे option आप्सों ने स्टेडिंग सटेडिंग स्क्लिक कीजिए और यहां पर एक आप हमेशा यहां पर स्टेट करके रखता हूं डॉंट ओट ओटो अपडेट एप्स यहां अपर इससे दन करना यह करने से क्या होगा मान लिजिए आपके फोन में कोई एप इंस्टॉल है और एप में 100 MB या पर 400-500 MB का कोई अपडेट आता है जो नाइट में अपडेट होता है automatically आपके फोन के background में और एससे में आपके फोन में देखिए internet डेटा भी यूज होता है और बहुत जादा यहाँ पर case डेटा भी यहाँ पर जमा होता है अगर कोई app आपको यहाँ पर update करना होगा manually उससे अपडेट कीजिए play store में आईए app को update करना होगा अगर आपको update नहीं हो इस एक को यूज नहीं करती हो इससे में update करने की भी ज़रूरत नहीं है और आपके फोन में स्टोरेज भी सेफ होगा डेटा भी सेफ होगा और फोन हेंग भी नहीं होगा यह ज़रूर सबको यहाँ पर यह चेक करना है ठीक है और लेट करर लिए और यहां पर कुछिछ देरेट करती है are निश्खे और दोस 친 Whats 1967 पर यह पर फिर से शर्च करोगे झासर करोगा यहां पर वो डेटा साय। यानि फिर से वो यहां पर एक्सेस होता है यहां पर मेमोरी यूस होता है जो भी आपस अपने सर्च किया यहां पर एक हिस्ट्री बन जाता है और वो यहां से एक्सेस करता है तो यहां पर मेमोरी यूस होता है रेम यूस होता है उससे फिर साइडिनिफाई करने में यहां सब आपको इसे जरूर से clean करना है जाकि आपके फोन में hanging problem fix हो जाए और यहाँ पर एक जो case data है वो भी यहाँ पर clean हो जाएगा तो play store के अंदर यह तीन setting करने के बाद आपको क्या करना है play store चोथा जो setting है play store से आपको एक चोटा सा app download करना है और यह video के description में direct app link दिया है वहाँ से download कर सकते हूँ अगर आप यह video YouTube में देखे हो यह video के description में नीशे direct app link है वहाँ से download करना अगर facebook में देखे हो facebook description में ऊपर के side link है वहाँ से download कर लीजिए और यह बहुत ही powerful app है चोटा सा app है और कुछ ऐसा interface आपको दिखने को मिलेगा नीशे दिखिए permission यहाँ पर click करना जैसे यहाँ पर click करोगे यहाँ से app का नाम ढूंद लिजिए और यह permission यहाँ से allow करना है फुर यहां से बैक कीजिए और यहाँ से बैक करना है यह से सेडिंग ओपन होंगे यहाँ से क्या करना है फिर से app open कीजिए जैसे यहाँ पर app ओपन करोगे यहाँ पर option is clean now और बस आपको यहां पर क्लिक करना जैसे यहां पर क्लिक करोगे यह पर देख सकते हैं रिजब यहां पर देखिए तो यह आपके रेम को boost करेगा और आपके रेम में जो भी case data है वो clean करेगा और इसलिए आपके फोन को काफ़ी ताकत मिलेगा काफ़ी powerful app है जो आपके फोन को double boost करता है फोन super fast चलेगा और आपके फोन में जो भी case data है वो भी clean हो जाएगा practically यह सभी setting को एक बार try करके देखना और आपको यकिन हो जाएगा तभी आप विश्वास कर पाओगे बाके में यह working setting है अगर आप play store में यह चार setting कर लेती हो जिन्दिगी बर में कभी भी आपका phone एंग नहीं होगा बहुत ही powerful तगड़ा आप यह आपके phone को हिला कर रख और देखना आपके phone में किसमा fast आपको यह feel होगा बहुत पास चुलेगा जो भी आपस ओपन करोगे इंस्टेंट ओपन होगी description मिलेंगे वहाँ से download कर लेना मुझे उम्मीद है जरूर से आपको वीडियो पसंद आयोगा कुछ निया सिकनी को मिले होगा अगर वीडियो चारा सा लाइक करना शेर करना आपको दिन सुभो यह हिंदु